हलो अब्रिवान वेलकम बैग टू माई चैनल आदी मोनो किचन तो आज आदी मोनो किचन से मैं आपके साथ एक बहुत ही टेस्टी सी रेसेपी शेयर करने वाले ही जिसे मैंने सिर्फ दो टेबल स्पून दही से बना करके तैयार क्या फिर भी इतनी सॉफ्ट और स्पंजी बन का डोकला तो इस नास्ते को बनाने के लिए मेजरिंग कप से एक कप मैं ने लिया है विसर्ण यह बिसर्ण को मैंने पहले ही छान करके रख लिया था पर टेस्ट, वन फोट टीवीएस, टर्मरी पवडर एट करेंगे, एकदम कम दही डाल के आज हम इसे बनाएंगे, अगर आप दही नहीं डालना चाहते हैं, तो दो निभू करस निकाल लें, उसे डाल के भी आपीसे बना सकते हैं, उसे भी आपका नास्ता बहुत ही सौट रि लेंगे, उसे भी हैट कर दीएंगे ने say by जाय आ तो बैसंगों सबी चीज़ा को पहले अच्छे से मिकस करेंगे की होई है जिस आप से हमने बैसन मेंजरमेंट किया था उसी कपसे hoor से जल्दी बन करके तैयार हो जाएगा और आपके बैटर में बिल्कुल भी लंग्स नहीं पड़ेंगे जितने अच्छे तरीक से बैटर आपका फिटेगा उतने ही सॉफ्ट स्पंजी आपका नाश्टा बन करके तैयार होगा तो इस प्रोसेस को आप बिल्कुल भी इसके इपना करें इस बैटर को मिक्स करते हुए पांच मिनिट हो चुका है और यह बैटर मारा एकदम लाइट व कर सकते हैं 10 मिनिट हो चुका है बैटर को भी चेक करेंगे बैटर में हम वन टेबल स्पून डालेंगे जिससे नास्ता अंदर से भी एकदब सॉफ्ट बनेगा तो इस नास्ति को बनाते सामय आप ओईल को बिल्कुल भी इसके इपना करें अच्छे से मिक्स कर देंगे ओए अब एक पिंच इसे मैं अट कर रहे हूं खाने वाला सोडा सिर्फ एक पिंच ही एड करेंगे हैं मिक्स कर देंगे यह हमारे नास्ति को सॉफ्ट करने में और एक्टिबेट करने में बैटर को बहुत हैल्प करता है यह बैटर हमारे एकडम तैया आरे और नास्ति बनाने के लिए इस तरीकी के फ्लोइंग अंसिटेसी वाला बैटर ही आपको बना करके तैयार करना ना इससे गणा बैटर आना ची और ना इससे जादा पतल्या उसमें हम बैटर को सिफ्ट कर देंगे परतन को इकड़ टैप कर देंगे और यह बैटर हमारे एकडम स्टेम होने के लिए तो चलते हैं गैस कीता गैस की उपर कडाई में मैंने एक ग्लास पानी स्टीम के लिए रख दिया था और यह यह की पानी हमारे एकड़ मारे अच्छ से स्टीम हो हो चुका है तो यह टूथपिक लिए एक बर चेक करेंगे तोथपिक में बिल्कुल भी बैटर नहीं लग रहा है नाशता हमारा अच्छे से स्टीम हो चुका है टोटल इस नाशते को स्टीम होने में 15-16 मिनिट का टाइम लगा है तो अब गैस का फ्रेम कर देंगे बंद और इसे हम बाहर निकाल लेंगे इस कंटेनर को बाहर निकाल करके एक थाली में पानी रखके और उसके उपर इस कंटेनर को रख देंगे तो यह नाशता हमारा बहुत ही जदी ठंडा हो जाएगा यह कंटेनर को हमने 5 मिनट के लिए पानी में रखा था और एक दम रोम टेंपर इसके उपर हमेंसे पुल्टा कर देंगे और हलके हाथों से टप कर देंगे और यह देखे नाशता हमारा कितने अच्छे तरीके से स्टीम हो चुका है कंटेनर में बिल्कुल भी इसका बैटर नहीं लगा है इसके अब हम पीसेस कट कर लेंगे पहले पीसेस आप अपने प्रेट को घुमा लेके और दूसरे साइट से भीसे हम कट कर लेंगे सभी को हमने कट कर लिया है तो एक पीस में आपको एकदम पास से चेक करवाती हूं यह देखे किती बढ़िया जाली आई है और बहुत ही सॉफ्ट टेस्टी स्पंजी सा यह नाश्ता हमारा बन करके तह इसमें लगाने वाले है तरका घास के उपर मैंने पड़े सा इसका पैन रखा यह तो कि अधारी अलट आख गरम को गया इसमें वन टेबिल स्पून में ने राई एट कर रहें है राई को अच्छे आपको चटकने देना यह पहले इन हारी मिट्च को मैंने लंबलह में स्ला एक चम्मा चिस्वे में वाइट वाली तिल्वी एट कर देए जिसे नाश्टा हमारे लुकवाईज भी बहुत ही अट्रेक्टिंग लगेगा इदेखे सभी चीज़े अच्छे दें चटक चुकी इसमें अब हम यह जो हमने नाश्टा तैयार किया है उसे एट कर देएंगे और थोड़ा सा उपर से हरा धनिया भी डाल देंगे और नाश्टे को हम इस तरीके से हलके हलके हाथों से पैन को उठा करके रोटेट करेंगे जिससे कि सभी क्योपर अच्छे से तरका मिक्स हो जाए और यह देखें तरका सभी नाश्टी को परिग्दम अच्छे से मिक्स हो चुका है तो थोड़ा सा बारे कटा हुआ हरा धनिया भी डाल देंगे और यह बहुत ही टेस्टी सॉफ्ट स्पंजी सा डोकला हमारा तैयार है तो इसे हम सर्वी प्रेट में निकालेंगे